जोहार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Johar jharkhand study में। दोस्तों आज का ये वीडियो मैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो अभी तक जिनको ये लग रहा है कि उनका तैयारी नहीं हुआ है। यानी बहुत सारे ऐसे छात्र होंगे जो सोच रहे होंगे कि आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे, और ऐसा करते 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 बहुत टाइम पार हो गया है और अब सिर्फ परीक्षा के लिए अंतिम एक, एक से डेढ़ महीना बचा हुआ है। तो ऐसे छात्रों के लिए आज का ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक विनती है कि चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को शेयर कर दें। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि अक्टूबर में एग्ज़ाम होने का था, लेकिन एग्ज़ाम को एक्सटेंड किया जा रहा है और ये एग्ज़ाम एक से डेढ़ महीने अब एक्सटेंड हो सकती है, यानी नवंबर में होने के पूरे चांसेस हैं कि एग्ज़ाम हो जाएगा। और आपके पास टाइम है एक से डेढ़ महीना। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि जो पढ़ लिए हैं लगातार एक साल या दो साल से पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये फॉर्म तो आज से नहीं भरा रहा है, बहुत दिनों से भरा रहा है, तो जिनका तैयारी हो गया है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वैसे छात्र जो अभी तक जिनको कॉन्फिडेंस नहीं है कि वो एग्ज़ाम निकाल सकते हैं, वो अंतिम टाइम में क्या करें, आज मैं यही आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आप सभी को एक सूचना देना चाहता हूं दोस्तों, हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डेली क्यूज हो रहे हैं, चाहे वो क्षेत्रीय भाषा हो, कंप्यूटर हो, जेएसएससी सामान्य ज्ञान या जेएसएससी झारखंड, सारे के क्यूज चल रहे हैं लगातार विदाउट एनी कॉस्ट। आपको सिर्फ क्यूज ग्रुप में जुड़ना है और क्यूज मारना है दोस्तों। और खोरठा के लिए तो कहना ही नहीं है भैया, खोरठा का सारा चैप्टर का क्यूज ऑलरेडी दिया हुआ है और लगातार दिया भी जा रहा है। तो नी लिंक नीचे दिए हुए हैं, तो दोस्तों लिंक मैंने नीचे दे दिए हैं, जाके उस ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं और उसका फ़ायदा ले सकते हैं। बाद में मत बोलना बताया नहीं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि आखिर अंतिम में, अंतिम समय में क्या करना चाहिए। दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, आप लोग सोच रहे होंगे कि भाषण देना तो इजी है लेकिन करना मुश्किल। जी हाँ दोस्तों, मैं जो बता रहा हूँ ये करना मुश्किल है, लेकिन आपको करना पड़ेगा दोस्तों। भाषण देना इजी है दोस्तों, कोई भी भाषण देना इजी है, लेकिन उसको खुद से करना बहुत डिफ़िकल्ट है। मैं जो भाषण दे रहा हूँ इसको यदि आप फॉलो करोगे तो पक्का सक्सेस हो जाओगे। देखो सिंपल सा बात है, आपने एक साल दो साल पूरा अच्छा तरह से तैयारी नहीं किया, आपके पास अभी डेढ़ महीना है और पूरा अच्छी तरह से आपने नहीं पढ़ा है, तो आप क्षेत्र लैंग्वेज को टारगेट करो। क्षेत्र लैंग्वेज में सभी छात्र ज़्यादा नंबर तो लाएंगे, ये, ये पता है, तो आपको भी उसमें ज़्यादा नंबर लाना है। साथ ही साथ आपको एक मॉडल प्रश्न पत्र का बुक ले लेना है, जैसे कि मेरे पास है ये मॉडल प्रश्न पत्र। इसमें देख सकते हो आप 2012 से 2019 के जेएसएससी जितने भी एग्जाम्स लिया है सभी के क्वेश्चन इसमें उपलब्ध हैं। तो इससे क्या होगा कि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार के जेएसएससी क्वेश्चन पूछता है, यानी जेएसएससी जो एग्ज़ाम्स में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है कौन कौन टॉपिकों से आपका ज़्यादा प्रश्न पूछता है, आपको उनको ही पढ़ना है। क्योंकि दोस्तों अभी आपके पास उतना विस्तृत टाइम नहीं है, क्योंकि आपने उतना एक साल से आपने पढ़ाई नहीं किया, तो आपको बस आपको मॉडल प्रश्न पत्र ले लेना है और उसमें देखना है कि कौन कौन टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ 2012 से लेकर 2019 तक कितने एग्ज़ाम हुए हैं, टोटल एग्ज़ाम जो हुए हैं दोस्तों, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ दोस्तों 2012 से लेकर 2019 तक 25 एग्ज़ाम हुए हैं। झारखंड सरकार द्वारा 25 एग्ज़ाम लिए गए हैं इस बुक के अनुसार। तो 25 एग्ज़ाम का क्वेश्चन है और उससे आपको एकदम आइडिया हो जाएगा कि इस प्रकार के प्रश्न एकदम आएंगे। JSSC CGL पिछले बार भी हुआ था, मतलब कि एक बार हो चुका था, तो उसके भी प्रश्न है, तो आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं, कौन कौन टॉपिकों से पूछते हैं। तो आप एक मॉडल प्रश्न पत्र लेना और उसमें जो जो टॉपिकों से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि मैंने देखा, उस उन उन टॉपिकों से आप पढ़ो, आप निश्चित सफलता को प्राप्त करोगे, क्योंकि अभी आपके पास उतना टाइम नहीं है। ठीक है, साथ ही साथ आपको कंप्यूटर में मार्क्स लाना है, ठीक है, कंप्यूटर पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, मैथ पढ़ना है, मैथ में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाना, तभी आप सक्सेस हो, हो पाओगे। जैसे कि मैंने देखा दोस्तों, झारखंड के को लेकर मैंने झारखंड सामान्य ज्ञान में देखा कौन कौन से प्रश्न आते हैं और मैंने सामान्य ज्ञान में देखा, उन टॉपिकों को आप एक बार ज़रूर पढ़िएगा। जैसे कि मुद्रा, ठीक है, मुद्रा सामान्य ज्ञान में मुद्रा से रिलेटेड एक प्रश्न, एक या दो प्रश्न आता है। राज फिर देश एवं उसकी राजधानी राजधानी को लेकर भी एक प्रश्न पूछा ही गया है, जितने भी एग्जाम्स हुए उनमें मैंने देखा है। झारखंड झारखंड आंदोलन को लेकर दो तीन प्रश्न पूछे ही गए हैं दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजनाओं से रिलेटेड एक दो प्रश्न डाला ही गया है दोस्तों, जितने भी एग्जाम्स में हैं उनमें डाला ही गया है। साथ ही साथ करंट अफेयर्स में देखा दोस्तों, करंट अफेयर्स में उतने ज़्यादा प्रश्न नहीं हैं, लेकिन करंट अफेयर्स में बस आप ये देख लेना कि झारखंड सरकार जब से बनी है, मतलब ये नई सरकार, हेमंत की सरकार, तब से कौन-कौन सी योजनाएं लाई गई है उनको देख लीजिएगा। जैसे कि पिछले वर्ष जब पीएससी का एग्जाम हुआ था उसमें भी मुख्यमंत्री फूलो झानो आशीर्वाद योजना से रिलेटेड एक प्रश्न पूछा गया था। फिर दोस्तों मारांग गोमके स्कॉलरशिप योजना, उससे भी रिलेटेड प्रश्न पूछा गया था। तो झारखंड में जितने भी योजनाएं आई हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न पूछा ही गया है दोस्तों, आपके प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स में भी पूछे गए हैं। तो आपको ये सब टॉपिक देख लेना है झारखंड से रिलेटेड। उसी प्रकार बहुत सारे आपको टॉपिक मिल जाएंगे, आप एक बार ज़रूर देख लेना। संविधान, संविधान का अनुच्छेद से रिलेटेड प्रश्न पूछे ही गए हैं। साथ ही साथ झारखंड के जो नियम कानून हैं, जैसे सी एन टी एक्ट हो गया, पेशा कानून हो गया, इस सबसे रिलेटेड एक प्रश्न आपको पूछना ही पूछना है। साथ ही साथ दोस्तों खोरठा में तो आप लोग जानते ही हो, क्षेत्रीय लैंग्वेज में आपको क्या पूछा जाएगा वो मैंने आपको आ, अपने चैनल में बताया ही हुआ है, सब कुछ मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, सारे प्रश्न भी अपने खोरठा के क्विज ग्रुप में डाल दिया है। तो आप लोग इस प्रकार तैयारी करो, देखो आप मॉडल प्रश्न पत्र ले लो और उसमें जो जो टॉपिक है बस उन टॉपिकों को पूरी तरह से पढ़ लो, पक्का सक्सेस करोगे, है ना। यहाँ पर तो मैंने कुछ टॉपिक बताए, लेकिन आप देखोगे तो आपको और भी ऐसे टॉपिक पता चलेंगे जिनसे रिलेटेड आपके प्रश्न ये एकदम पूछेगा ही, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, मॉडल प्रश्न पत्र अभी भी टाइम है, ले लो और उसमें जो टॉपिकें हैं उन टॉपिकों से प्रश्न पूछा गया है आपको पता चल जाएगा और आप उन टॉपिकों को अच्छा से पढ़ लो। लास्ट टाइम में यही काफ़ी है, क्योंकि आप उतना विस्तृत अब नहीं पढ़ सकते हो। झारखंड में झारखंड के सारे आंदोलन पढ़ लो, झारखंड के साहित्यकारों के बारे में पूछे जाते हैं, झारखंड के खेल खिलाड़ियों के बारे में पूछे जाते हैं, झारखंड में कोई नई पुस्तक लॉन्च हुई है या किसी इतिहासकार या झारखंड के साहित्यकार ने कोई बुक लिखी है, और झारखंड में किसको किसको पुरस्कार मिला है, झारखंड के कौन ऐसे खिलाड़ी हैं जो अंतर्राष्ट्रीय में खेल रहे हैं, झारखंड के कौन ऐसे खिलाड़ी हैं जो झारखंड लेवल में खेल रहे हैं, इनसे रिलेटेड प्रश्न आपको पूछे ही गए हैं और बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। तो आप एक बार बुक ले लो मॉडल प्रश्न पत्र, उसमें आपको पूरा पूरी कंफर्म हो जाओगे कि ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं। तो आपके पास बस इतना ही टाइम है, आप ये सब ले लो, क्योंकि अब आपके पास उतना टाइम नहीं है। साथ ही साथ हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, क्योंकि हिंदी इंग्लिश में आपको क्वालिफाइंग करना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे छात्र होंगे जो क्वालिफाई ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बाकी बात क्षेत्र लैंग्वेज में सबका ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आएगा ही, क्योंकि क्षेत्र लैंग्वेज को सबने टारगेट किया है। तो आपको आपको क्या करना होगा कि आपको मैथ को टारगेट करना होगा, मैथ को भी टारगेट करना होगा, क्योंकि मैथ में आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हो, मैथ में और कंप्यूटर में, ये सबको टारगेट करो। लेकिन सामान्य ज्ञान का दोस्तों कोई माए बाप नहीं है, कहाँ से कब क्या प्रश्न पूछ दे ये कहना मुश्किल है। दोस्तों झारखंड में करंट अफेयर्स की जहाँ तक बात करें या भारत का करंट अफेयर्स, तो जो भी भारत में जो अभी अभी फ़िलहाल फ़िलहाल हुई हैं, जैसे जी ट्वेंटी हुई है, इससे पहले और भी बहुत सारे आ, काम हुआ है, चंद्रयान टू हुआ है, चंद्रयान थ्री हुआ है, और ऐसे बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें हुई दोस्तों, क्योंकि करंट अफेयर्स डेली बनता है इंडिया में और झारखंड में, तो ये सबको गैस करना इजी नहीं है। बस आप पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ जितना हो सके। मेरी दुआएं आप सभी के साथ है। और आने वाले एग्ज़ाम दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज और हिंदी टाइपिंग आने वाली है, साथ ही साथ आंसू लिपिक, ये दोनों आने वाली है। और दोस्तों इनका तैयारी करना चाहते हैं, आंसू लिपिक या आंसू लिपि का तैयारी करना चाहते हैं तो आप रेस एकेडमी ज्वाइन कर सकते हो। लालपुर से थोड़ा सा आगे आपको मिल जाएगा रेस एकेडमी, और वहाँ पर आपको ज्वाइन ले लेना है आंसू लिपि के लिए। वहाँ के सर आपको बहुत अच्छा पढ़ाएंगे और तीन महीने में आपका कंप्लीट हो जाएगा। और अभी बहाली आने वाली है, मतलब दिसंबर जनवरी में आएगी आंसू लिपिक, तो आपके पास पर्याप्त समय है। आंसू लिपिक में आपको पहले आंसू लिपिक सीखना पड़ता है और उसी आंसू लिपिक लिपि में आपको लिखने के बाद आपको कंप्यूटर में टाइप करना रहता है। तो आप पहले सीखोगे तभी आपका होगा, उसके बाद फिर आपको टाइपिंग भी सीखना है। तो एक साथ दोनों काम हो जाएगा, टाइपिंग का भी एग्ज़ाम का हो जाएगा और आंसू लिपिक का भी हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। कुछ भी कन्फ्यूजन होगा ज़रूर कमेंट करा। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।